तो आज हम अपने डेटा स्ट्रक्चर डिजाइन के प्लेलिस का वीडियो नमबर थ्री करेंगे लीट को नमबर 460 हार्ड लेवल का क्वेश्चन है काफी अच्छा क्वेश्चन है यह एजी है मेडियम के लेवल तक तो चला जाएगा ठीक है समझने के बाद LFU Cache नम है क्वेश्चन का इससे पहले अप आगे बढ़ो मैं आपको बोलता हूँ कि भाई LRU Cache का वीडियो देख कर आओ तीक है मेरे इसी प्लेलिस्ट में वीडियो नमबर 2 है वो क्यों कि मैंने वहाँ समझाया है कि क्यूंड़ी लिंक-लिस्ट ही बेस्ट इंटको बनाने का चैनरी लोग नहीं बताते हैं कि क्यूंड़ी लिंक-लिस चूंकि सही होता तो छुछ सुर वहां के बुए हम कुछ बाते немाइब थो आप समझ नहीं पहुगा इसलिए मैं तो Microsoft ने पूचा इस question को question सच में hard level का है और काफी अच्छा question है data structure का बहुत intense use है इसमें तो देखते हैं input or output देखकर समझते हैं कि question क्या है तो देखो question तो बहुत अत्यक similar है LRU से इसमें भी दो function होंगे get होगा और put होगा ठीक है get में तो बड़ा simple है आपको एक की देगा आपको एक की देगा उसे corresponding अगर value है तो रेटन कर तो अगर वह की प्रेजंट ही नहीं तो इंसर्ट कर देना है ठीक है लेकिन अगर इंसर्ट करते वक्त आपको यह पता चला कि आपका लेफ्यू जो कैश है आपका उसका साइड एक्सी साइज एक्सीट कर चुका है यहां पर देखरो साइज कितना दे रखा है दो दे रखा है लेकिन अगर एक्सीट कर गया तो अब्वेस है पहले आपको पॉप करना पड़ेगा element को हटाना पड़ेगा जैसे हमने लार्यू क की को जब हम डालेंगे ना तो घंटर में रखुँघाएंगा अगर वह नया अधा ऊखूंटर होंगा और इसी तरह है इसमें कोई अपडेट हुआ ठीक काउंटर 1 होगी कुछ चीजह होगा जिसकी छोटी वैल्यू होकी फ्रिक्वेंसी की काउंटर की हैं और चोटी सबसे चोटी उसी को डिलीट करेंगे तो ऐसा भी तो हो सकता है कि counter की value अगर one है तो अभ्वेसे बहुत सारे कीज हो सकते हैं counter value जिसकी counter value one हो की one, key two, key three and so on similarly two पे भी ऐसा हो सकता है ठीक है तो अगर अगमाल लेते हैं अभ्वेसे counter one है counter two है तो दोनों में से least frequently used कौन है counter one वाला ठीक है तो ठीक है counter 1 वाले को delete करेंगे counter 1 में भी बहुत सारे competitors है अब इन में से कि इसको delete करोगे तो इसमें क्या बोला कि इसमें जो least recently used होगा उसको delete मार देंगे तो आपको याद होगा मैंने least recently used वाले मैंने क्या बोला था जो least recently used उसको मैं back में push रखता था ताकि मैं अराम से pop back कर सकूँ उसको अराम से हटा दूगा pop back करके ठीक है वो अभी आएंगे जब dry run करेंगे तो फिर से बता दूगा उसको लेकिन हाँ अगर tie हो गया जैसे least frequently मुझे देख तो रहा है साफ साफ की frequency 1 वाला है लेकिन इसमें भी competition है की 1 को हटाएं की 2 को अटाएं की 3 को अटाएं तो इसमें जो least recently used ना इस लिस्ट में उसको अटाना तो मैं लास्ट वाले को अटाऊंगा ठीक है और याद करो जब बढ़र करके इसको समझ लेता है कि आंसर है और कैसे आ रहा है तो अब समझने की कोशिश करते हैं क्वेश्चन में बोल रखा है कि एक पर एक काउंटर होगा जो अपडेट करता रहेगा कि भाई जो भी मैंने की डाला वो कि काऊंटर को भी लौंग करता है ठीक है वो उसका 감 Pandemie होगा उसकी का काउंटर होगी तो इसका मतलब यह कि मुझे इक काउंटर नगंड़फंडर का तो रखना पड़ेगा एक मंअ पड़ेगा इसका नाम मैंमें फ्रिक्वेंसिंखियों रखहें एक approaches रखेगा और कोई भी नया element आएगा तो अब्वेस है उसका counter 1 होगा क्योंकि पहली बार होगा यह question में बोल दिया करने को इसलिए मैंने एक map ऐसे सोच लिया कि एक map मैं ऐसा रखोंगा कि counter corresponding किसी का counter कोई भी element पहली बार आए तो इसका counter 1 ही होगा तो अब्वेस है कोई बहुत सरे elements है जो पहली बार आएंगे तो यहां पर एक list होगी बहुत सरे elements हो सकते हैं तो अब्वेस है और उस list में अगर tie होता है तो मैं LRU यूज़ करने वाला हूं तो याद करो LRU में क्या यूज़ करते हैं डबली link list यूज़ करते हैं तो हर एक counter के अगेंस्ट ना एक डबली link list होगा तो यानि कि मैंने ऐसा map बनाया ना frequency map बताई इस map का नम frequency है इस map की खासित क्या है कि इसका first value जो है वह counter होगा frequency काउंट करेगा दूसरी value पता है क्या है एक list और डबली link list है तो देखरो multiple double link list आएंगे हमारे पास एक यहां पर आएगा counter 2 वा तो 2 का आएगा 3 वा तो 3 का आएगा तो ऐसे बहुत सारे double link list आ सकते है ठीक है तो एक तो यह हो गया अभी इसको हटाते है इन arrow को भी हटा देते है ठीक है और एक चीज़ और की counter का दो ध्यान दे दिया हमने लेकिन हमने हमें याद है question में get करके key भी बोलता है और बो और की के corresponding मुझे value चाहिए होगी और वह value node में stored है double link list में stored है है तो मैं यहाँ पर address रख दूंगा double link list वाले node का ठीक है अब LRU देखो गे न तो LRU से समझ में आ जाएगा मैं क्यूं कर रहा हूं ऐसा ठीक है address क्यूं store कर रहा हूं तो यहाँ पर मैं address store कर लूंगा तो आप और वह दो से जादा होगी जो limit दे रखा है तो वैसे उसमें question में क्या दे रखा है कि पहले उसको delete करो जो least frequently यह जिसका counter सबसे चोटा है तो अब वैसे बात है counter बहुत सारे आ सकते है 1 2 4 3 10 है ना तो एक काम करते है ना यह मैं इसको ordered map ले ले लूंगा ordered map पता इससे values होंगे ना वह automatically sorted order में होंगे sorted होंगे यानि कि कुछ ऐसा होगा पहले वान होगा फिर 2 फिर 3 4 इससे फाइदा पता क्या होगा कि मैं इस frequency का सबसे पहला element आख बंद करके यह बोल सकता हूं कि सबसे पहला element का जो counter है वह सबसे चोटा होगा एक चीज समझ गया है ना यह ची इसलिए मैं बोलता हूं कोई चीज क्यों ली गई है हर चीज का reason होना चाहिए तो मैंने ordered map क्यों लिया है वह भी मैंने बता दिया ठीक है ताकि यह ना पुछो कि भाई इसके लिए और इसके और इसके लिए लेगा कि मुझे यहां जरूरत ही नहीं पड़ेगी है ना मुझे तो डिरेक्ट की दूढ़ना है उससे भी काम चल देगा ordered map से भी काम चल जाएगा लेकिन मैं यहाँ unordered map ले रहा हूँ unordered map थोड़ा efficient होता है और यहाँ audit map लेना पड़ेगा क्योंकि मुझे मैं हर बार क्या करूँगा आंक बंद करके directly बता सकता हूँ कि भाई यह बंदा पहला वला बंदा हमेशा छोटा counter value होगा ठीक है वो फाइदा मैं उठा लूँगा तो ठीक है तो यह चीज तो clear होगा मैं code में लिखोंगा audit map और unordered map तो वहाँ confuse मत होना तो मैंने यहाँ बता दिया आपको ठीक है चलो इसको erase कर देते हैं अब आगे बढ़ते हैं अब देखो इस dry run जो मैं करूंगा ना उसको story ही समझ देना क्योंकि इसी खास बत यह dry run से ही पूरी चीज़े clear हो जाती है ठीक है तो चलो मैं dry run करने जा रहा हूँ सबसे पहले क्या था एलफ्यू cash बनाने बोला two size का वह हम बना लेंगे कोई बात नहीं उसके बात क्या बोल रहा पुट करो वन कॉमा वन को पुट करो वन कॉमा वन को यानि कि की क्या है मेरा इस बर दूसरा यह कि पहले तो यह चेक कर लो कि यह जो की आपने मुझे पूट करने को दिया ना one वह अल्रेडी कहीं है तो नहीं ना तो मैं मैप में चेक कर लोगा क्या इस मैप में वन अल्रेडी है नहीं नहीं है अगर नहीं है तो नहीं बंदा है ठीक है अगर वह नहीं है तो मैं क्या करूँगा size 1 कर दूँगा और बोलूँगा भाई तू नया बंदा है तू आजा मैं तुझे डाल देता हूँ तो मैं पता है क्या करूँगा सबसे पहले मैं क्या करूंगा कि मुझे यहां की को तो इसको और यहां पर डाल लेते हैं उसको और यह बंदा नया हैasive फ्रेशा रहिए इसलिए से कांटर यहां डबली लिंक्स बनाना है तो 1 की है और यह 1 वैल्यू है ऑगे बढ़ते हैं इसके बाद इसका address विए पता होगा क्योंकि की आटकोड मैं क्या बहुत करता कि हर बार मैं DLL के front पे पुश करता था कोई भी नया element आता था ना क्योंकि एप आप करते हो बैक से पॉप करता थे बन्दा नया नया आया बैचारे को front पे रहाए ताकि गल्दी से recommending जो डाट बेडिंगे करूंगा ढ़ाट बेडिंग तो डारिक मुझे । मेरा प्लिक מरत मिल दागा तो मान लेते हैं इसकी Divya क्लिए मेरा रहा होगा है कि मानले ते इसका रहा होगा वर्न के की के corresponding जो भी value value होगी मुझे मिल जाएगी address x पे मैं यहां से जाओंगा मुझे की और वैली दोनों मिल जाएगी चलो बढ़िया यहां तक तो clear है ठीक है अब एक चीज ध्यान दो ना यहां पर dot begin करके मुझे address मिल गया हुआ क्योंकि मैंने dll के front पर डाला है उसको है ना तो इसको लिखें कैसे code में वह भी मैं अभी बतायता हूँ तागे time waste ना हो frequency ठीक है frequency 1 frequency 1 से क्या हुआ frequency 1 से क्या हुआ मुझे यह मिल गया dll ठीक है dll मिल गया dot begin code में ऐसे लिखूंगा confused में इतना बड़ा सा क्या लिख दिया frequency 1 से क्या होगा frequency तो समझ में आ गया one करने से क्या हुआ कि यह one वाली की है उससे corresponding value क्या है यह है dll है पूरा का पूरा dll और उस dll का begin मैंने डाल दिया begin क्या है x है मैंने यह डाल दिया यहां तो यह मैंने frequency 1.begin डाल दिया क्योंकि यह बंदा नया था तो वन वाले इस काउंटर भी होगा तो वन के corresponding मैंने इस वन वन को डाल दिया ठीक है कहानी खतम अब आते हैं की वैल्यू पुट मैंने वन कॉमा वन कर दिया बढ़िया अब आते हैं पुट टू कॉमा टू पे ठीक है तो पहले तो यह देख लेता है कि भाई मैप में मेरे टू है कि नहीं मतलब बंदा है ना तो इस बार क्या आया टू है की और वैल्यू भी टू है तो मैं बोलता हूं चलो ठीक है साइस को तो पहले बढ़ा देते हैं और साइज अभी भी चंगा है क्योंकि एलाफ्यू की मैक्सिम कवैस्टी चलो बढ़िया तो टू को यहां डालना तो है लेकिन अड्रस चा करूंगा ठीक है मतलब मैं क्या बोल रहा हूं कि फ्रिक्वेंसी वन दॉट पुश अंडर्सकूर फ्रेंट करूंगा है ना तो पुशन फ्रेंट से क्या होगा यह आगे आजाएगा फ्रेंट का काम है वह कर देता है इसको मैं रेस करके आगे शिफ्ट कर देता हूं यहां पर आजएगा कौन तू कॉमा टू आया नहां और यह डबली लिंक्लिस यहां पर स्ट्रेंट में कौन था वन को माइन था और वन को मौन का एड्रेस अग था माल लेते हैं इसका एड्रेस वाई दे दिया उसने ठीक है अब ठीक है इंप इंसर्ट तो कर दिया मैंने और वैसे बात है फ्रेश बंदा आया था तो वन पर होगा वह तो वन लिग दिया डॉट इस फ्रेक्वेंसी बंसे मुझे यह डीलल का एक्सेस हो गया इस यह वहले डीलल का और उसका डॉट बिगिन करूंगा तो पहला बंदे का एकसेस मिल गया पहला बंदा डैट इस वाई इसलिए यहां स्ट्रेस देता हूं हर एक लाइन पर तो यहां तक क्लियर है चलो बढ़ी अब आगे बढ़ता है तो अब आते अपना नेक्स नेक्स क्या बहुत क्या बोल रहा वन get1 ठीक है तो भाई सबसे पहले तो यह देख लेते हैं कि मेरे मैप में वह 1 की है भी की नहीं हम मैप में 1 की तो है बहुत ही बढ़िया ठीक है तो अब मुझे इस 1 की के क्रिस्पर्णिंग वैल्यू चाहिए क्योंकि वह मुझसे get1 मांग रहा है तो ठीक है मैं क्या करूँगा वन की कहा स्टोड़ वहाँ चला जोँगा एकस है ना एकस पर मैं चला गया डाइरेक्ट यही फाइदा था एड्रस टोर करने का एकस पर आ गया ठीक है अब एक चीज ध्यान दो यह एकस पर जब आया तो मुझे याद है मैंने यहाँ पर एकस का 1,1 यानिकि की कॉमा वैली यहाँ से निकाल लूँगा वैली मैंने यहाँ वन स्टोर कर लिया अंसर के लिए रेडी हो गया बट मैंने क्या बला था भाई यह बंदे को अभी जस्ट मैंने यूज किया है ठीक है तो यह निकि फ्रेश हो चुका है तो अब वैसे इसको मैं फ्रंट पे डालना सबसे इंप्रन पार्ट है एस करने की बार ही ठीक है तो आप खुद सोचो मुझे इहरें किसको करना इस डबली लिंकलिस्ट में को इस वाले node को erase करना हैं फिर सरी इंबिट कर रहा हूं इस Glue Linklist में मुझन इस वाले node को erase करना है ठीक है तो अव्यसी बात है मुझे इस node यह node झो है न मुझे यह पता होना चाहिए कि अच्छा इस node का frequency क्या है इस node का query सी क्या आप वह नetted का ऌइन हो मैं कीऊ-एर वैल्यू स्टोर कर रहाता न आना कीऊ-उर 모양 यहां पर बीचिर्व साथ फ्रिक्वेंसिघी काम करते यहां पर कौंसा उमाट्र व्हाई चलो ठीक है फिरसे आते हैं कि इसाली द bere coke मैं करना जिन धूर thirty-فس ऑन där है तो मुझे इस X को इ्रेस करना तो पहले तो मैं इससे पूछांगा 12 एक से कि भाई तेरा frequency के यह यह मुझे बताएगा कि भाई फ्रिक्वेंसी जो है नरा वो 10 थीक है भाई तेरा वैल्यू के वैल्यू भी पता चल से कि भाई तो मुझे पता चल गया तो अब ध्यान दो मुझे फ्रिक्वेंसी पता चल चुका है फ्रिक्वेंसी नहीं क्या बोलू इसको काउंटर बोल देता हूं काउंट बोल देता हूं ठीक है यह तो एफ मान लो कंफीजन कंफीजन ना होगा है फ्रिक्वेंसी वन और वैल्यू वन ठीक है अब देखो मुझे पहले तो इस डीलल को एकसे करना पड़ेगा और यह डिलल कैसे अक्सेस कर पो रहांगा पाऊंगो जब मुझे पता हो कि कौन सी फ्रिक्वेंसी है ना मुझे पता छल चुका है यहाँ पर फिजिकल टूपन ए तो देंको धियान है जो इस डीलल को कैसे करें लोग感 behind frequency नाम का मेरा map है मुझे frequency पता चल चुगा किस frequency में वो DLL चिपा है F में चिपा है ठीक है यह पता चल गया frequency F से मुझे क्या मिल गया यह DLL का access मिल गया यह पूरा DLL दिख रहे हैं उसका access मिल गया ठीक है यहाँ तक clear है और उस DLL मुझे किसको erase करना है इसको एड्रेज करना है एक्स को एड्रेस करतेगा हमारी टेंशन नहीं है एड्रेक्ट एड्रेस बहुत दो दोगेना सबस्ट और पॉइंटर्स पॉइंटर्स एड्जस कर देगा आ तो देखरो यहाँ पर मैंने कैसे लिखा एक चीज और कि चलो पहले इसको Why यह काफी गंदा हो गया किसको मैंने इसको इसको इक है इस कर दिया तो यह मेरा इयरेज हो चुका है इस जो बहुत बढ़िया कि कि यह बात है तो आववेस यह बात है मतलब यह एक बार और अपडेट हुआ एक तो उसने क्या बोला था इस इंक्रीज करेगी कि ऐसे काउंटर इंक्रीज होगा तो हमने वन को गेट किया था तो हमने वन को यहां से घृटातो दिया इससे DLL से क्यों अटाए क्योंकि अब उसकी frequency बढ़ने वाली है उसकी पहले frequency क्या थी वन थी अब वन में प्लस प्लस कर देंगे तो क्या देगा टू तो यहां टू नाम की एक entry बनेगी और उसमें यह वन वाला नोड जाएगा ठीक है उसमें एक नया नोड बनेगा one key one थी value भी one थी और frequency देखो भाई दो है इस पर ठीक है बहुत important चीज था बहुत important part था यह पूरे code का है ना फिर से बता रहा हूँ get one था तो भाई मैंने क्या किया मैं x से के पास चला गया यहां पर याद है पहले x नाम का note था ना x था यहां पर one, one, frequency one था तो मैंने इससे frequency पता कर लें कि भाई तरह frequency क्या है वन बता दे ठीक है तो तो तेरह frequency अब चेंज होने वाला क्योंकि तो अभी अपडेट हुआ है तो तरह frequency 1 था ना तो वन प्लस वन टू कर देते हैं और टू में तुझे को डाल देते हैं one, one और frequency two है तेरा और मुझे तुझे यहां से रे देखो तो इस key इस map में key का address क्या था one जो है ना one key उसका address क्या था x था ना लेकिन अब तो हट गया वह x अभी तो हमने नया लिंक्लिस बना दिया ना तो अब विससे बात है उसका address डालना पड़ेगा यह x तो गलत हो गया तो इसको मैं erase कर देता हूं और यहां क्या एफ प्लस प्लस करके और वो चुकी थी तो तू हो चुकी थी और मैंने अब हमेशा क्या पता था जब भी डालेंगे डवली निकलेंगे तो फ्रंट पर डालेंगे तो फिर से वही करेंगे भाई कैसे निकालेंगे फ्रंट का address frequency f क्या है बाई टू है एफ डॉट हमेशा फ ठीक है तो मैंने जड को यहां पर चुप चाप डाल दिया यह सबसे इंपॉर्टन पार था यह गट वन क्लियर हो गया होगा ठीक है तो अब आगे बढ़ते हैं हमारा next operation क्या है भाई हमारा next operation है पुट 3,3 ठीक है पुट 3,3 तो यह सबसे लास्ट और सबसे इंपॉर्टन थिए पॉर्ट 3,3 इस में तो क्या करेंगे सबसे पहले यह दुन अलरड है कि हमारे माप में हमारे मैप में 3 अलरड है नहीं हो यह सब вами कर रहा हूं तो पर उसके बाद क्या चेक करते से 3 नहीं है तो मतलब डालना पड़ेगा लेकिन फ़रे मैप का साइज अभी कितना है हमने कितने ऐल्मेंट सेंटर कर दिया दू अब रही दू ही थी तो अब आपको डिलीट करना पड़ेगा यह आ गया सबसे important part और question में दे रखा है delete करने के लिए सबसे पहले क्या चेक करेंगे least frequency use सबसे LFU जिसके counter सबसे छोटा होगा और अगर उसके counter में maximum बहुत सारे elements है तो उसमें LRU कर लेंगे और LRU बड़ा सिंपल है मैंने क्या बला था pop underscore back कर देंगे वह अलारी हुई होगा मेरे लिए ठीक है अब आते हैं इस पर आगे बढ़ते हैं ठीक है तो भाई सबसे पहले तो मुझे किसको डिलीट करना है जिसकी counter सबसे कम है LFU को डिलीट करना है तो मैंने क्या बला था यह ordered में आप है तो मुझे 100% शौर है कि जो पहला वाला बंदा होगा उसी का counter सबसे कम होगा देख लिए फाइदा order में आप यूज करने का तो मुझे 1 को ही access करना है और 1 मे ही मुझे किसी की को डिलीट करना है तो यह तो मिल गया अब माल लेते हैं बहुत सारे elements होते है तो अब वेसे बात है उसमें LRU करते हैं जो सबसे last में होगा उसको डिलीट करते हैं तो यहां पर तो अब्वेसे यह केला बंदा है और पॉप बैक करेंगा तो यही डिलीट ह युआ है कि डॉट accept me abbao am producen watch me नृट चैनलका मुझे इसका मिल जाएगा एक्सेस और अब्वेसे सरी फ्रिवेसे यह कि माले इसका पहला वाला बंदे गस्विक्स मेंद्स मिल यह to तो पहला बंदा डॉट फर्स तो काउंटर रहे ऑघार डॉट विगिद का सेकंड इस यहां यह दिवैल से क्या मिल गया इस क्या चोस्पाँ उत्व कि मिल ना ऑन लिमेंट अब यादकर मैंने क्या बाला, cute को करना वोगा इस DJI आल मैं हुगा जो सबसे पीछे है है ना इस list में जो सबसे पीछे है उसी को तो हम लोग delete करते थे ना ठीक है? तो क्या होगा? इस list का सबसे back में जो element है सबसे back में element कौन है? यही है 2-2-1 है ना ठीक है? तो उसका key देख लेते हैं वहाई key क्या है तेरा? 2 है, तो ऐसे लिख देते है key underscore delete, जिस key को delete करना है, उसका key क्या होगा list.back में कौन सा बंदा है 221 वाला बंदा है ठीके, और उसके पास 3 elements है, पहला वाला key है दूसरा वाला value है, तीसरा वाला frequency है तो मुझे key से मतलब है तो, वो अब वेसे वो एक vector है list.back से ये पूरा vector मिल जाएगा, ये जो node है, एक तरह का vector है, तीन elements है, तो 0 index में ये 2 है, 1st index में ये 2 है, 2nd index में ये 1 है, तो मैं अगर ये 0 कर दूँगा, तो मुझे key to be deleted मिल जाएगा, और वो क्या होगा 2, जिस key को delete करना है, उसके value 2 है ठीक है, और हाँ, key तो निकाल लिया, क्यों की निकाला, भाई, क्योंकि map से भी तो उठाना पड़ेगा न, उसको, इसलिए निकाल लिया, बट याद करो, delete करने के लिए बड़ा simple सा code था हमारा, list dot pop underscore back, simple as simple as that, है ना, LRU में यही तो सिखा था, LRU में यही सुझा था, pop back कर दो, कहानी खतम, ठीक है, यह चीज़ तो clear हो गया, हाँ, अब देखो, इसको pop back किया, तो अब्वेस है, यह delete हो गया, यह delete हो गया, थोड़ा, साफ कर देते हैं, इसको, यह delete हो गया, ठीक है, अब एक बात बताओ भाई, बहुत important part, इस one के corresponding तो अब कुछ है ही नहीं, ठीक है, तो मेरा क्या, least recently counter अभी one रहेगा, नहीं रहेगा, क्योंकि कुछ है ही नहीं, तो इसको erase कर देंगा, one को भी, यह पूरा का पूरा, one ही erase हो जाएगा, अब कोई मुझे future में कोई पूछता ना, कि भाई, तेरे frequency में least counter कौन है अभी, तो मैं बुरूँगा, भाई, two है, क्योंकि one का कोई थाए नहीं, one मर गया, समझे, यह भी कौन केस है, अगर one में सारे notes delete हो गया, तो उस one को भी हटा देना, next time के लिए least recently counter, यह two रहेगा, मेरा, ठीक है, क्योंकि हमने इसको delete कर दिया, और अव्वेस से बात है, delete करना भी बड़ा असान है, पहले वाले को delete करना था, जो begin में था, उसी को delete करना था, तो कैसे delete करेंगे, यहां लिखता हूँ, frequency नाम के map था, dot begin को मुझे, sorry, frequency dot erase करना है, किसको करना है, जो सबसे पहला element था, क्योंकि वो खाली हो चुका है, चेक डाल देंगे, अगर खाली होगा तो इसको erase करना है, तो erase करना है, किसको erase करना है, भाई, मुझे बस यह दे देना है, frequency dot begin का first याद करो, किसी भी map में erase कैसे करते था, mp.erase और जो key की value होती है, याना map में क्या होता, key और value होता, तो key का value डाल दो, first से मिल देगा न मुझे, तो वो erase हो जाएगा, ठीक है, यह इसलिए बता रहे हो, ता कि code में मैं लिखाँगा, तो confuse मत होना, ठीक है, और code में बताऊंगा भी, tension मतलो, उसको revise भी कराएंगे, code जब लिखेंगे तो, तो यह हमने erase कर दिया है, यहाँ पर, ठीक है, और जब हमने यहाँ पर put 3,3 आया था ना, तो हमने तो erase कर दिया, अब एक चीज़ ध्यान दो, 3,3 तो fresh आया है भाई, तो 3,3 अगर fresh आया है, तो अव्यसे 1 डालेंगे यहाँ पर, 1 डालेंगे ना, क्योंकि fresh है, उसकी counter 1 होगी, question में दे रखा, कोई नया बंदा आता है, fresh बंदा आता है, उसके लिए 1 ही होगा, ठीक है, यहाँ पर मैंने क्या गिया, 3,3 को डाल दिया, और उसका frequency कौन सा है, 1 है, यह डाल दिया, ठीक है, तो कैसे डाला वो देखो, code में लिख रहा हूँ, नया बंदा है, तो 1 होगा, dot, push underscore front, front पे डाल रहे हैं, हाँना, frequency 1 से तो मुझे यह मिल गया, frequency 1 से, मुझे इसका access मिल गया, उसके front पे push करना है, push underscore front, किसको डाल रहा हूँ, एक key, एक value, और एक frequency 3 कौन सी है, counter कौन सी है, वो, तो key याद है, 3 था न, value याद है, 3 था, और मुझे counter तो अब्वेस है, fresh बंदा है, तो 1 होगा, यह तो हमने कर दिया, हमने यहाँ पर अपने frequency वाले map में तो push कर ही दिया, ठीक है, लेकिन याद करो, मैंने कहा था न, कि जिस key को हमने delete किया था, हमने यह store कर लिया था, हैना, क्यूंकि उसको delete भी तो करना है, हैना, मैप से, तो last में, मैप से delete भी कर देंगे, मैं अब क्या करेंगे, mp.erase key to delete, हैना, mp.erase, यह key delete की value लिखर की थी, मैंना, key delete, वो तो यह कर देंगे, ठीक है, और, अभी जो key है मेरा, अभी जो key है, क्या आया है भाई, अभी 3, 3 हैना, 3 है, तो, अच्छे ठीक है, key to delete, किस को delete किया था, 2 को delete किया था, यह तो delete हो गया, और अभी जो नया किया है, वो 3 है था, 3 को तो डाली देते हैं, और 3 के corresponding address क्या होगा, मुझे अव्वेसी बात है, मैंने frequency 1 वाले में push front किया है, हैना, तो अव्वेसी बात है, क्या करेंगा है, यहाँ पर frequency 1.begin, हो सकता है, उसका value मान लेते हैं, क्या लिख दे, मान लेते हैं, h होगा, तो ठीक है, यहाँ पर frequency 1.begin के जगा हो जाएगा, h आ जाएगा, ठीक है, as simple as that, तो देखो यह dry run की खास बात यही है, क्या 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 पता चल गया, कौन-कौन सा data structure यूज़ करना है, दो map यूज़ करना है, ठीक है, और क्यूं देख रहे हो, यहाँ पर मैंने तीनों यूज़ किया, की, value, और यहाँ counter की ज़रूत पड़ गई, बीच में मने बता था क्यों counter की ज़रूत पड़ गई, याद है, क्योंकि मुझे पता करना था कि भाई, कौन सा, इस frequency में, कौन से counter में है यह DLL, है ना, इसलिए counter भी store किया, ठीक है, और यह map क्यों यूज़ किया, क्योंकि यहाँ key है, और इसके corresponding एक address है, हर line का क्यों पता होना चाहिए, और मैं आपको बार रिबीट करता हूँ, हर line का क्यों पताना चाहिए, वैसे वीडियो मत देखो, जो direct बोलते थे, कि हाँ, हम DLL यूज़ करेंगे, प्लीज आप, आप, वीग हो जाओगे वैसे, अगर आपको DSA में strong होना तो, you should have the answer to every why, हर एक line का why का answer होना चाहिए, ठीक है, इसलिए मैं हर एक चीज़ बताता हूँ, क्यों ordered map लिए वो भी देखा, आप में आपको बताया था, क्योंकि आख बंद करके मैं बता सकता हूँ, क्योंकि पहला वाला बंदा, सबसे चोटा काउंटर वाला होगा, क्योंकि ordered map है, तो obviously ordered way में होगा, ascending order में होगा, ठीक है, अब जब code करूँगा ना, तो पुहाई पूरी की पूरी line by line same story सुनाँगा, और हरे client को बताऊंगा भी, tension मतलो, ठीक है, तो चलो इसका code करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं एक और बात बता दूँ, याद करो मैंने DLL direct use किया है, C++ का STL use किया है, list, ठीक है, लेकिन हो सकता है interview में आपको बोले कि double link list को implement करो, तो वो तो आप कर सकते हो, college में बताते हैं, अगर नहीं बतायोंगा आपको अच्छे से, तो मैं double link list का एक playlist अलग से बनाऊंगा, उसमें मैं double link list का implementation ही पता दूँगा, बट ये question अलड़ी बहुत बड़ा है, कभी भी आपको interview नहीं बोले है कि DLL को अलग से implement करो, उसकी tension मतलो, ये question अपने में ही बहुत ही खतरनाग है, इसलिए इसकी tension मतलो कि double link list का ही implement करने ना देदे, आपने ये दोनो data structure ही बता दिया ना interviewer को, interviewer वही पर impress हो जाएगा, कि भाई ये data structure ज़रूद पड़ेगी हैं मैं, क्योंकि ये question ही बहुत तगड़ा है, तो चलो code करते हैं, पूरा implementation तो नहीं पूछेंगे, या तो एक दो घंटे का interview तो शायद पूछ दे, ठीक है, आपको data structure ही identify कर भाई वही बहुत बड़ी बात है, ठीक है, तो मैं सबसे पहले तो भाई, एक capacity नाम की variable रख लूँगा, size नाम की variable रख लूँगा, ठीक है, और देखो, ध्यान दो, और capacity में ये देख लूँगा, कि भाई, capacity क्यों रख रहा हूं, इसमें ये assign कर दोगा, कि total capacity येतनी है, और currently मेरा size 0 है, अभी एक बेलमेंट ठीक है, अब, देखो, ध्यान दो, मैंने क्या बहला, मैं दो data structure रखने वाला था, एक unordered map होगा, ठीक है, unordered map होगा, जिसमें क्या डाल रहा था, याद है, key और key की corresponding उसका address, ठीक है, तो key, इसमें key होगा, और यहाँ पर address होगा, ठीक है, इसका नाम MP रख देते हैं, यहा टोड़ी देर में, वेट करो भी, और दूसरा मैंने क्या रखा था, एक map रखा था, ordered map होगा, इंट, ठीक है, इंट क्या है, फ्रिक्वेंसी है, या तो counter बोल लो उसको होगा, और उस frequency के corresponding याद करो, मैंने क्या रखा था, एक list रखा था, और लिस्ट किस किस चीज की थी, list में बहुत सारे notes थे, और हर एक note किस type का था, vector था, जिसमें तीन elements रखे थे मैंने, key, value and frequency, तो list किस type का है, vector of int type का है, ठीक है, vector of int type का है, और इसका नाम मैंने frequency रखा था, है ना, इसमें मैं लिख देता हूँ, frequency है, ठीक है, उसके corresponding, एक list है, है ना, list है, और हर एक list में किस type के चीज़ें है, list note की value का, key है, key है, value है and counter है, या तो frequency बोलो, counter ही लिख देता है, ठीक है, मैं फिर सरी बिट कर रहा हूँ, ये int क्या था, frequency था, frequency ना बोलके मैं इसो counter बोल लेता हूँ, counter बेटर है, ठीक है, और हर एक counter के corresponding एक list था, है ना, list था, और list किस type का था, vector type का था vector क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि, तीन elements थे हर एक डब्बे में, key, value and counter, ठीक है, यहाँ तक clear है, तो याद करो, मैंने क्या बोला था, कि यह, अब देखो, इसको मैं resolve कर रहा हूँ, address को, ठीक है, unordered map, int, और एक address, address किसका था, याद है, हर एक node का, हर एक node का address है, और हर एक node किस type का था, list of vector of int type का था, वो मैंने यहाँ लिख दिया, यह मैंने लिख दिया, और address बताने के लिए, कि भाई, वो address होने वाला है, double quotes, iterator, ऐसे लिखता है, ठीक है, यह important, मैंने LRU में भी यह चीज़ बता रखिये, ठीक है, यह तो clear हो गया, हमने अपने data से बना दिया, भाई, आपका 50% question यही पर solve हो गया, interview इधर ही impress हो जाएगा, ठीक है, यह clear हो गया, यह भी clear हो गया, अब हमें get लिखना है, ठीक है, हमें अभी get लिखना है, ठीक है, हमें अभी get लिखना है, ठीक हो, get में मैंने क्या बताया था, कि सबसे पहले तो भाई, देख ले, कि mp.find वो key है भी की नहीं, अगर वो mp.ind हो गया, तो भाई, return minus 1 कर दो, बात यही पर खतम, और अगर है, अगर है, तो भाई, value निकाल लेते हैं, तो मैंने क्या बोला था, value कैसे निकालेंगे, पहले तो मुझे उस key के corresponding, वो address चाहिए होगा, है ना, और वो address कहाँ चिपा है, भा पहले ना, वो address में निकाल लेता हूँ, ठीक है, तो एक काम करते है, auto address, ठीक है, is equal to, ध्यान देना, देखो, यहाँ बहुत important है, mp है, mp में जब key डाला, तो क्या मिल गया, भाई, address मिल गया, mp में जब key डाला, तो address मिल गया, और वो address किसका होगा, एक list का होगा, एक list of node क होगा, address होगा, एक node का होगा, जो कि उस list का part होगा, है, इस list का part होगा, ठीक है, तो address होगा, तो उसको resolve कर देंगे, तो अव्वेसे मुझे, वो node मिल जागा, पक का, और वो node क्या है, actually मैं vector है, तीन चीज़ों का, ठीक है, तो यहाँ पर ना, मैं vector नाम दे देता हूँ, उस address था ना, उस pastrix जब मार दिया, तो उस node का address मिल गया, direct, और वो node क्या है, एक vector है, उस vector में तीन चीज़े थी, क्या थी, key, value, and counter, key, value, and counter, और counter, तो मिल गया, counter या तो f भी बोल सकतो, ठीक है, वो कोई दिक्कत नहीं, counter बोलेंगे उसको, और यहाँ पर मुझे value चाहिए, return त तो int value is equal to vec of 1, simple, इसी को return कर देना, value, क्या काम खतम हो गया, नहीं, return तो कर दूँगा value, लेकिन मैंने यह याद करो, क्या बोला था, भाई, अभी recently वो used हुआ है, अभी just उसको मैंने use किया है, तो मुझे उसको most, मतलब अवस है, उसको update तो करना पड़ेगा, उसकी frequency बढ़ with the small, यह is maintained for each, when a key is first inserted, use counter is set to one, लेकिन अगर the use counter for a key in the cache is incremented, इधर a get or put, get या put हो भाई, मुझे frequency अपडेट करनी है, तो भाई, यहाँ पर मैं एक function लिख लेता हूं, जिसको मैं frequency अपडेट कर सको, तो function का नाम मैं, मैं नाम लिख लेता हूं, make most frequently used, एक function में मैं एक key भेज responding उसकी frequency अपडेट कर दूँगा, जो जो अपडेट करना है मुझे वो सारी चीज़े कर दूँगा, तो ठीक है, अपडेट करते है, वाइड, यह function मैंने अलग से लिख दिया है, ठीक है, अलारियू देखो को तो बिल्कुल सेम इसी तरह का अलग से function लिखा था, ठीक है, त इसका मतलब पता है क्या हुआ, कि मैं इस वेक में जो change करूंगा वो सही में original map में change reflect होगा, अगर and नहीं लिखूंगा तो copy आजाएगा, सिर्फ इस वेक में change होगा, जो कि copy होगी, original MP जो है, इसमें change नहीं हो पाएगा, इसलिए and मैं reference ले रहा हूँ, ठीक है, यह तो clear हो ग देता हूँ, हैना, f नाम better है, वेक of 2 में frequency होगी, ठीक है, अब मैंने क्या बोला, कि भाई, पहले तो मुझे इस entry को, इस key को यहाँ से तो erase करना पड़ेगा, क्योंकि अभी मैं इसकी frequency बढ़ने वाली है, हैना, और वो जो बढ़ेगी नया counter बनेगा उसका, ठीक है, तो उस erase कर रहा हूँ, ठीक है, किसको erase कर रहा हूँ, जहन दो, मुझे address देना, किसी भी डबली लिंक्लिस को, अगर मैं address दे दूँ, तुरंत उसको erase कर देगा, तो address याद करो, MP में stored था, MP of is key address, डायरेक्ट उस note को delete कर देगा frequency, डबली लिंक्लिस है, यह चीज मैंने बताई थी, code, explanation के बत, उसको दोबारा देख लोगा, याद नहीं आ रहा तो, ठीक है, और मैंने क्या बहुता है, कि अगर, ठीक है, erase तो कर दे रहे हैं, और अगर यह खाली हो गया, मतलब, frequency of f, जो डबली लिंक्लिस है, वो खाली हो गया, खाली हो गया, तो भाई, इस frequency को ही हटा दो, frequency.erase f, इस frequency में कोई डबली लिंक्लिस है ही नहीं, तो erase कर दो, उस frequency टेबल से मैप सी हटा दो, ठीक है, अब विस से बात है, यह नया, जो की आया है, यह अभी just use हुआ है, तो frequency इसकी बढ़ाएंगे हम, है ना, नया बंदा है, question में यह दे रखा, frequency अपडेट करनी पड़ी ठीक है, frequency f से एक corresponding नया डबली लिंक्लिस होगा, और मैंने क्या बोला हर बार push underscore front करेंगे, ठीक है, और front करेंगे तो एक नया node डालेंगे, तो हर node क्या था, हर node में तीन values थे है, key, value and counter, की तो पता है, value भी निकाल लिया हमने, और counter क्या होगा, नया f, यह नया f, यह updated f है, ठ हमारे MP में address यह था, पुराना वाला address, अब address चेंज करना पड़ेगा, यानि कि इस key का address अब change होगा, MP of key क्या हो जाएगा, इस frequency f के corresponding के डबली लिंक्लिस है, push front किया था ना, तो dot begin वाला ही उसका address देदेगा, देखरो, हमने बहुत important function लिख दिया, यह वाला, इसको minimize कर रह हो जाएगा, इधर से ही, है ना, zero capacity तो कुछ नहीं डाल सकते है, मैं, okay, if, अब देखो, सबसे बहले तो मैंने का बहला कि देख लेते हैं, कि यह key present तो नहीं है ना, कहीं, पहले से, not equal to MP dot, MP dot end, अगर present है पहले से, तो भाई, अब्वेस से बात है, उसकी value update करनी पड़ी कि म सबस्क्राइब कर दिया, और मैं वेक में change कर रहांगा, तो मैं चाहता हूं कि वह original MP में भी change हो, तो मुझे reference लेना पड़ेगा, यह सब बहुत basic चीज़े हैं, अगर आपको अच्छा करना है DSM, तो यह सी चीज़े से जान लो, reference क्यों ले रहे हैं, तो वेक of one को मैं update कर वेक of one क्या है, देखो वेक, इस की के corresponding एक node होगी, उस node को मैंने निकाल लिया, वो वेक है, उसमें तीन चीज़े होती थी हर node में, key, value and counter, तो वेक one क्या है, यह value है, वही value update कर रहा हूं, देखो value update कर रहा हूं, नया value डाल दिया, यहां तक clear है, अब नया value डाला, ठीक है, यह तो ठीक है, बट यार counter भी तो update करना पड़ेगा, क्योंकि question में दे रखा है, या get हो, या put हो, उस key के corresponding counter मुझे change करना होगा, तो मैंने already function लिख रहा है, देख रहे हो, directly call कर दो, इस key को, भेज के, काम खतम हो गया, इसलिए एक अलग से function लिखने का यही फायदा है, बस भेज दो, आपका काम हो गया, that's it, okay, एक तो यह हो गया, कि भाई, map में नहीं, present था already, और दूसरा case क्या हो सकता है, present नहीं था, present नहीं था, तो अब्वेस है क्या करना चाहोगे, आप, आप insert करना चाहोगे, लेकिन, insert करने से पहले यह भी तो जेक लो, कि आपका जो size है, वो कहीं less than capacity तो नहीं है, है ना, आपका जो, मतलब size less than capacity मतलब क्या हुआ, कि अभी आप और डाल सकते हो element, tension नहीं है, ठीक है, तो डाल सकते हो तो अच्छी बात है, plus plus कर देते हैं, और उसको डाल देते हैं, अब ध्यान दो यहाँ पर, डालेंगे कैसे वो भी मैं बता रहो है, push underscore front पर डालेंगे, क्यों, क्योंकि वो नया बंदा है, और least recently used में मैंने क्या बोला था, कि front पर ही हमेशे डालेंगे, कि वो fresh बंदा है, vector of int, ठीक है, और तीन चीदे डालते था है, ना, key, value, कौनसी frequency, 1 है, भाई, fresh बंदा है, तो 1 पर डाल रहा है, ठीक है, और MP of, इसक equal to frequency, 1 पर वो डाला है, मैंने, और उसका front पर ही डाला है, तो उसका address मुझे तुरन मिल दाएगा, begin से, LRU देखा है, तो ये सब आपको hard नहीं लग रहा होगा, इसलिए मैंने बोला LRU देख लो, इसलिए मैंने सुबह ही LRU डाल दिया था, ठीक है, और पुरा time भी दिया है, सबसे tough part का, time to remove LFU, और LRU when there is a tie, ठीक है, तो ये tough time आ गया हमारे लिए, तो भाई पहले, इसको तो थोड़ थोड़ के लिखते हैं, बड़ा असानी होगा था, कैसे, auto, कौन सा list है, पहले वो निकाल लेते हैं, कौन सा list है, पहले वो निकाल लेते हैं, कौन सा list है, वो map में वो होगा, तो यह को मैंने क्या बोला था, मैं आख बंद करके यह बता सकता हूँ, कि least frequently वाला counter कौन होगा, कौन होगा भाई, frequency.begin वाला होगा, यह बंदा होगा, जो सबसे least counter हो लगा, यही मेरा target होना चाहिए, ठीक है, तो frequency.begin मिल गया, ठीक है, अगर इसका first क्या ह होगा, वो counter होगा, counter की value होगी, one होगा, obvious सी बात है, या तो two होगा, जो भी available है, और second क्या होगा, dll होगा, है ना, तो मैंने second करके यहाँ सा कौन सा list निकाल लिया, कौन सा dll निकाल लिया, चलो यह तो बता चल गया, अब यह भी निकाल लेते है, key to delete, कौन सा key delete करना इसको मैंने क्या बोला, delete खमेशा किसको करेंगे, जो सबसे back में है, back में जो है, ठीक है, तो कौन सा list में सबसे back वाला node मैंने निकाल लिया, हर node में तीन values होते है, सबसे पहला value क्या होता है, key, दूसरा value क्या होता है, value, तीसरा होता है counter, तो मुझे की निकालना ना, यहाँ पर, तो key 0th index पर है, 0 लिग दिया है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ तक तो clear हो गया, उसके बाद, अब ठीक है, delete करना था ना, इसकी कौन सा list में जो last बंद है, उसको delete करना था, तो कर देते है, dot, pop underscore back, यह तो अलारियो concept लगाया, direct back से delete मार दिया, देख रहो, जब मजा आ रहा है, लिटरली सो करने में, ठीक है, इसलिए मैं बोल रहा है, explanation समझना अच्छे से, तब आके code में line by line देखना, ठीक है, और मैंने एक और चीज़ बोले थी, अगर मैंने उसको delete कर दिया यहाँ पर, और वो list अगर empty हो गई, मतलब, अगर जो list है, जिससे मैंने pop back किया, अगर वो empty हो गया, तो अब्वे से बात है, उसको उड़ा दो, पूरा का पूरा, है ना, तो frequency map से उसको उड़ाना पड़ेगा, erase, किसको उड़ाना पड़ेगा, पहले वाले बंदा था वो, है ना, पहला वाला बंदा कैसे निक लेगिन, ठीक है, और first करेंगे, तो वो delete हो जाए, first counter की value मिल जाएगी, तो वो delete हो जाएगा, याद करो ना, अभी थोड़ी दर पहले explanation ने बताया था, last वाला part, किसी map से erase करने के लिए कैसे करते था, map.erase, और जो key की value होती थी, है ना, तो key मतलब, पहला, map में दो ही में डालना, यह बंदा fresh है, भाई, one में डालोगे ना, तो frequency one dot, और कहा डालेंगे भाई, push hundreds को front करेंगे, हर बार, हर बार push front करेंगे, ठीक है, और obviously बाद मैंने क्या अब लादा, तीन चीदे डालते हैं, vector of int, तीन चीदे डालते है, key value, counter, counter one है, counter तो one है, है ना, fresh बंदा है key value मैंने, निकाल लिया, क्या, key value मैंने, key value मैंने, नहीं निकाल, हाँ, key value दे रखा, यह तो, key और value तो put में है, ठीक है, key value डाल दिया, यह हमारा हो गया, सारा काम, अब जो key to delete था, उसको तो using नहीं किया, delete भी तो करना है, तो mp.erase, key to delete, delete कर दिया, और जो नया बंदा आय key, उसको mp में डालना भी तो है, तो mp of key में डाल दिया, और mp में याद करो, key corresponding address होता था, address कैसे होगा, frequency 1, से मुझे क्या मिलका है, double link list, और इसको डाला कहां पर है, front पे डाला, push front, तो address direct मिल जएगा, begin मार दो, यह सब LRU वाला चीज लिख रहा हूँ मैं, इसलिए है, I agree, हमने तीनों function लिख लिए, इसको run करके देख लेते हैं, question is very good, very very good, क्या error रहा है, line number 69, frequency.begin, oh sorry, यह वाला लगेगा, let's see, देखो, यह basic, जिसका clear हो न, वो यह सब समझ जाएगा, यह arrow pointer की यूज किया है, यह चीज़े ज़रूरी है, basic strong होना चाहिए, अगर इतना tough question बनाना है, तो, देखो, यह एक important, जिसमें यहाँ, क्या miss करती, मैं चाहता हूँ कि frequency में जो update हो, console list ही, जो है न, यह, इसको देखो, मैंने reference में नहीं लिया था, reference में नहीं लेंगे, तो पता है, क्या होगा, original frequency वाले map में update नहीं होगा, ठीक है, इसलिए, यहाँ reference में लेना पड़ेगा, देखो, यहाँ उपर भी मैंने, यहाँ reference में लिया था, चीजों को reference में ही लो, क्योंकि आप चाहोगे न, कि यह direct इन लोगों पर भी update हो जाए, ठीक है, और मैं अलग से vector ले लेता हूँ, वरना मैं बता है, यह direct यहाँ ऐसे कर सकता था, यह vector हटा दो, और यहाँ direct यह कर सकता था, बड़ी बड़ा confusing लगता है, इसलिए, मैं अलग-अलग तोड़ लेता ह हूँ, ठीक है, तो यहाँ एक and miss हो गया था, ठीक है, अब्वेस्टी बात है, यह कौन सा list जो है, मैंने क्यों अलग से निकाला, क्योंकि अगर कौन सा list नहीं निकालते है, तो आपको यह पूरा का पूरा यहाँ ऐसे लिखना पड़ता, तो यह ना, इसको सिंबल करने के ल अब्वाइब तो यहाँ अब्वाइब तो यहाँ आपको यहाँ प्राओड की हमने इस वीडियो और प्लीज फील फ्री तो रिवाइज इट लेटर अलसो क्योंकि मैं खुद भूल जाता हूं इस क्वेशन को, थीक है, बहुत तफ पुशन था, अच्छा था, आपको यहा गए ने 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 वीडियो तक यू